अगर आप भी आलू पराठे के शौकीन हैं लेकिन आप कोई ग्लूटेन फ्री ऑप्शन ढूंढ रहे हैं तो आज की recipe बिल्कुल आपके लिए है। आज हम बनाने वाले हैं मकई से बनने वाला aloo ka paratha. बहुत ही अमेजिंग इसका रिजल्ट आता है क्योंकि मक्की के आटे में ग्लूटन एक तो नहीं होता है, दूसरा इससे जो इसका टेक्सचर आएगा पराठे का वो नेचुरली ही क्रिस्पी आएगा। तो ये recipe आपको ज़रूर से ट्राई करनी चाहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की अमेजिंग recipe मक्की का aloo paratha.
हेलो गाइस, मैं हूं आपकी होस्ट एंड दोस्त MANISHA और आप देख रहे हैं simplify ur cooking. आज की recipe क्या है वो आप सबको पता ही है, तो चलिए देर नहीं करते हैं, जल्दी से स्टार्ट करते हैं। टिप्स एंड ट्रिक्स जो भी मैं बताऊंगी प्लीज उन्हें फॉलो कीजिएगा परफेक्ट recipe की। चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं recipe. Let's get started.
तो मक्की के आलू पराठे एक बेहतरीन recipe है, ये तो आपको तभी पता चलेगा जब आप इसे ट्राई करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। दो बॉयल आलू लिए हैं मैंने। आलू को मैंने नॉर्मली जैसे हम बॉईल करते हैं नमक ऐड करके वैसे बॉईल कर लिया है। इसे हम अच्छे से मैश कर लेंगे। इसे बहुत ही अच्छे से मैश करना बहुत ज़रूरी है, उसका रीज़न आपको आगे बताती हूँ मैं। आलू मैश हो चुके हैं, इसके बाद हम इसमें कुछ बेसिक मसाले ऐड करेंगे। सबसे फेवरेट होता है हमारा हरी मिर्ची और अदरक का पेस्ट एक टेबलस्पून, उसके साथ बेसिक मसाले हल्दी पाउडर और साथ में लाल मिर्च पाउडर और नमक ऐड किया है। इसके अलावा इसमें कोई और ज़्यादा मसाले की ज़रूरत नहीं है। अगर आप चाहें तो इस स्टेज पे इसमें आप हरा धनिया भी ऐड कर सकते हैं। चलिए अब हमारा जो आलू का मसाला है वो तो रेडी हो चुका है। अब यहाँ पर मैंने लिया है एक कप के करीब मक्की का आटा, पीली वाली मक्की का आटा लिया है। अगर आप चाहें तो सफ़ेद मक्की का आटा भी बिल्कुल ही ले सकते हैं। यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट बातें हैं आपको ध्यान रखनी है। कॉर्नफ्लावर और मेज़ फ्लावर में बहुत ही ज़्यादा फ़र्क होता है, यानी कि कॉर्न स्टार्च जो हम चाइनीज़ फूड में यूज़ करते हैं वो यहाँ पर हमें यूज़ नहीं करना है। हमें यहाँ पर बिल्कुल देसी वाला लेना है मक्की का आटा। चलिए हमारा आलू जो है वो अच्छे से आटे के साथ मिक्स हो गया है। अब हम इसे इस तरीके से बाइंड करके देखेंगे और चेक करेंगे कि बाइंडिंग आ रही है या नहीं। अगर इस स्टेज पे बाइंडिंग नहीं आ रही है तो आपको इसमें एक या आधा आलू और ऐड करना होगा। अब हम क्या करेंगे, जब भी आपको पता होगा कि हम मक्की या बाजरे की रोटी बनाते हैं तो हमें सारा आटा एक साथ गूंद के रखना नहीं होता है, क्योंकि अगर हम मक्की के या बाजरे के आटे को पहले से गूंद के रख देते हैं तो बाद में उसमें वो बाइंडिंग लाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। यहाँ पर फिलहाल हम एक रोटी का आटा साइड में निकालेंगे और बाकी सारा आटा हम साइड में रख देंगे। एक पराठे के आटे में हम ऐड करेंगे थोड़ा थोड़ा करके पानी और उसके साथ हम इसका आटा गूंदेंगे। अब नॉर्मली इसमें ग्लूटन तो होता नहीं है, इसी वजह से इसे हेल्दी भी कहा जाता है। तो ग्लूटन नहीं होने की वजह से क्या होता है, इसमें प्रॉपरली बाइंडिंग नहीं आती है। तो इसीलिए हमें हाथों से इस तरीके से रब करते हुए इसकी बाइंडिंग लानी होती है, ठीक है। तो इसीलिए हमने इसमें आलू ऐड किया है। अगर आप नॉर्मली मक्के की रोटी कभी नहीं बनाते ना, फिर भी ये वाला जो aloo ka paratha है वो आपके लिए इजी होगा, क्योंकि बाइंडिंग के लिए तो हमने इसमें आलू ऐड कर ही दिया है। तो आप यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसका जो आटा है बहुत ही परफेक्टली रेडी हो चुका है। कंसिस्टेंसी की मैं बात करूँ तो यहाँ पर हमें मक्की का जो डो है उसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल बच्चों के खेलने वाली जो क्ले आती है ना मार्केट में, वैसी हमें इसकी कंसिस्टेंसी चाहिए। तो इस चीज़ का आप ध्यान रख लीजिए। दूसरा पॉइंट है कि यहाँ पर आटा ये जो रेडी होगा वो हमारे हाथों में नहीं चिपकेगा, वो भी इसकी निशानी है कि ये परफेक्टली अच्छे से रब होके गूंद के रेडी हो चुका है। अब यहाँ पर सिंपलेस्ट तरीका बताती हूँ इसे रोल करने का। प्लास्टिक शीट ले ली है मैंने और उसके ऊपर हम अप्लाई करेंगे घी या तेल, जो भी आपको सही लगे इस पर अप्लाई कर दीजिए। प्लास्टिक मैंने डबल लिया है, आप देख सकते हैं। इसके ऊपर हम रखेंगे इस तरीके से जो हमने पेड़ा बनाया है आटे का वही, और इसे हम हाथों की मदद से इस तरीके से प्रेस करते हुए हल्का सा फ्लैट करेंगे। ये देखिए, तो धीरे धीरे अगर आपके जो आलू के पराठे की किनारी अगर फट रही है ना, तो इसे बीच बीच में रिपेयर भी करते जाइए। अगर आपको ये वाला तरीका सही नहीं लग रहा है, आपको नहीं जम रहा है, तो फिर आप सिंपली बेलन ले सकते हैं और बेलन के हल्के हाथों से आपको इस तरीके से रोल करना है। बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं देना है क्योंकि ये मक्की का आटा है, ध्यान रखिएगा इस चीज़ को। आप यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने हल्के हाथों से इसे जैसा मुझे पतला बेलना है, बहुत ज़्यादा पतला भी इसे नहीं बेलना होगा क्योंकि अगर हम ऐसा करेंगे तो ये टैकल करने में मुश्किल हो जाएगा, तो इसे थोड़ा सा थिक ही रखिएगा। यहाँ पर अब हमने बेल लिया है इसको अच्छे से, लेकिन यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट स्टेप होता है मक्की के पराठे को तवे पे ऐड करना। तो इस तरीके से आप हाथों को फैला लीजिए और रोटी इस तरीके से अपने हाथों पे ले लीजिए, प्लास्टिक शीट को हटा दीजिए, है ना सिंपल। तो चलिए अब तवा हमने गरम कर दिया है। मैं यहाँ पर एकदम सिंपल तरीका बता रही हूँ, इसीलिए मैं नॉन स्टिक पैन का यूज़ कर रही हूँ। तो यहाँ पर अगर aloo ka paratha रखते समय आपसे कोई क्रैक वगैरह आ जाती है तो आप पानी का हाथ इस तरीके से लगा देंगे तो वो रिपेयर हो जाएगा। अब एक साइड से हल्का सा इसे सिकने दीजिए और इसे टर्न कर लीजिए। क्लियर यहाँ तक? उसके बाद अब नीचे से जैसे हम गेहूं की रोटी सेकते हैं ना, बिल्कुल वही प्रोसेस है इसमें कि अब एक साइड तो हमने कच्चा रखा है और दूसरी साइड जो है इसकी हमें प्रॉपरली सेकना है, यानी कि बिल्कुल कम्प्लीटली सेकना है। ठीक है, गैस की फ्लेम जो है वो पूरे प्रोसेस के दौरान बिल्कुल मीडियम पे ही रखनी है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। बिल्कुल लो या फिर हाई पे नहीं करनी है। अगर लो पे कर दी तो इस मक्की के आलू पराठे में क्रैक्स आ जाएगी, तो बिल्कुल मीडियम पे रखिए। यहाँ पर दूसरी साइड से जब ये अच्छे से सिक जाए तब हम इसकी ऊपर वाली साइड पे घी, बटर या फिर तेल अप्लाई कर सकते हैं और फिर हमें इसे टर्न करना है।
तो इसे टर्न करते समय बहुत ध्यान रखिएगा, एकदम आराम से टर्न कीजिएगा, नहीं तो जो तेल वगैरह आपने लगाया होगा इसके ऊपर उसके छींटे आपको लग सकते हैं। अब एक प्रेसर की मदद से इस तरीके से हम इसे प्रेस करते हुए अच्छे से सेक लेंगे। ध्यान रखिए गैस की फ्लेम अभी भी इसकी बिल्कुल मीडियम पे ही है और जिस साइड से नहीं सिका है उस साइड से इसे प्रेस करते हुए हम अच्छे से सेक लेंगे। तो अगर आप चाहें तो दोनों साइड इसमें ऑयल या घी अप्लाई कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारा क्रिस्पी aloo ka paratha बिल्कुल बन के रेडी हो चुका है, मक्की का, बिल्कुल अलग तरीके से। यहाँ पर मैंने इसे सर्व कर लिया है, धनिए से गार्निश भी कर लिया है और बिल्कुल देसी तरीके से सर्व किया है। प्याज हो इसके साथ और साथ में हो हरी मिर्ची, तो हमें और कोई चीज़ इसके साथ नहीं चाहिए होगी, इतना टेस्टी बनता है। इंग्रेडिएंट्स आपने देखे इसके कितने मामूली से इंग्रेडिएंट्स थे। सिर्फ मक्की का आटा अगर आप रेगुलरली नहीं खाते हैं तो वही आपको मार्केट से लाना होगा। यहाँ पर मैंने इसके ऊपर बटर थोड़ा सा अप्लाई कर दिया है, जो कि बहुत ही अमेजिंग टेस्ट देता है, बहुत ही यम्मी लगता है। अगर आपको ये recipe पसंद आई हो तो यहाँ तक पहुँचने के बाद लाइक बटन तो हिट ज़रूर से कर दीजिएगा। नए हैं मेरे चैनल पे तो सब्सक्राइब करके ही जाइएगा, ताकि ऐसी रेसिपीज़ आपको हमेशा देखने को मिले फ्री में। मैं ऐसी ही रेसिपीज़ लेके आती हूँ एवरी ट्यूसडे और सैटरडे को। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट सैटरडे को एक अमेजिंग recipe के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिए। Bye bye.